क्या बच्चा गर्भ में भाषा सीख सकता है? क्या बच्चा सच में माँ के गर्भ में लैंग्वेज को सीख के उसे बाद में यूटिलाइज कर सकता है? ये क्वेश्चन हर प्रेग्नेंट कपल के मन में होता है। मेरी ये जो garbhsanskar वेद और विज्ञान की जो सीरीज़ है, इसमें मैं बहुत सारे एग्जाम्पल्स हमारे वेदों के वक्त के लेके उसको आज के जो मॉडर्न मेडिकल साइंस है उसके साथ को रिलेट करने वाली हूँ और आपको बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर देने वाली हूँ। अष्टावक्र हमारे यहाँ पे एक बहुत ही विद्वान माने जाते थे। उनके जीवन के बारे में कहा जाता है कि उनके पिता ऋषि कहोड़ जो थे, उन्होंने जब उनकी वाइफ सुजाता, मतलब कि अष्टावक्र की माता सुजाता प्रेग्नेंट थी, तब वो मंत्रोच्चार रेगुलरली जब भी करते थे तब सुजाता भी उनके साथ बैठ के वो मंत्रों को सुना करती थी। और ऋषि कहोड़ जब भी मंत्रोच्चार करते थे तो गर्भ में अष्टावक्र जो थे वो भी ये मंत्रों को रेगुलरली सुन के उन्हें गर्भ में ही सीखते थे। एक बार ऋषि कहोड़ ने कुछ गलत प्रोनाउंसिएशन कर दिया तो अंदर से बच्चे ने अपने पिता को टोका कि ये प्रोनाउंसिएशन गलत है। तब नेचुरली कहोड़ को अच्छा नहीं लगा और उन्होंने गुस्से में आके अष्टावक्र को शाप दिया कि जब तेरा जन्म होगा तो तू 8 अंगों से डिफेक्टिव, मतलब कि तेरे शरीर के 8 अंग जो हैं वो वक्र, मतलब कि टेढ़े मेढ़े होंगे। और अष्टावक्र का जन्म हुआ और वो सच में अपने शरीर से बहुत ही टेढ़े मेढ़े थे, पर वो बहुत ही ज्ञानी और विद्वान थे। राजा जनक ने जब अपने वहाँ पे शास्त्रार्थ के लिए कहोड़ को इनवाइट किया तो कहोड़ वहाँ के जो ज्ञानी थे, पंडित थे, उन लोगों से शास्त्रार्थ में हार गए और उन्हें राजा जनक ने जेल में या तो इम्प्रिजनमेंट में डाला। तब अष्टावक्र वहाँ जाते हैं और वहाँ के पंडितों से शास्त्रार्थ करके जीतते हैं और बदले में अपने पिता ऋषि कहोड़ को मुक्त करवाते हैं। जब हम ये सुनते हैं तब कहीं पे हम सरप्राइज होते हैं कि क्या बच्चा सच में गर्भ में भाषा सीखता है? जी हाँ, मॉडर्न मेडिकल साइंस ने बहुत सारे रिसर्च से ये प्रूव किया है कि बच्चा गर्भ में 4 तरह की लैंग्वेज मिनिमम सीख सकता है।
Psychologist Alexander ने अपनी रिसर्च में एक बहुत अच्छा एक्सपेरिमेंट किया। उन्होंने ड्यूरिंग pregnancy बहुत सारे मदर को टाटा वर्डिंग्स वाला एक म्यूज़िक सुनाया। जब ये बच्चे बाहर आ गए तो उन्होंने ये बच्चे, कुछ बच्चे जिन्होंने pregnancy में ये म्यूज़िक सुना था उनको भी फिर से सुनाया, और कुछ ऐसे भी बच्चे थे जिन्होंने ये म्यूज़िक इन womb नहीं सुना था, और दोनों के ब्रेन रिस्पॉन्सेज को उन्होंने मेजर किया एंड उन्होंने कंक्लूड किया कि जो बच्चों ने गर्भ में ये म्यूज़िक सुना था उनका रिस्पॉन्स था कि वो ये म्यूज़िक को जानते हैं, जिन्होंने नहीं सुना था उनके बहुत वेरिएबल रिस्पॉन्स थे। सेकंड स्टेप में उन्होंने यही म्यूज़िक को अलग अलग पीच में जो बच्चों ने गर्भ में सुना था उनको सुनाया, तो जब वो पीच बदला तब भी बच्चों ने एंजाइटी के, स्ट्रेस के रिएक्शन दिए, क्योंकि उनको कहीं पे ये जो उन्होंने सुना था उससे ये पीच जो डिफरेंट थी वो स्ट्रेस दे रहा था। ऐसा ही एक जर्मनी में रिसर्च हुआ है, डॉक्टर क्रिस्टिन ने किया। उन्होंने प्रूव किया कि मदर गर्भ में जो भी टोन में बोलती है, जो वे में प्रोनाउंस करती है, बच्चा वही टोन को, वही प्रोनाउंसिएशन को पकड़ता है और बाहर आके वो भी वही लैंग्वेज को उसी वे में बोलने की कोशिश करता है। मदर का टोन पकड़ने की वजह से ही जो फ्रेंच बच्चे होते हैं वो हाई टोन में रोते हैं और जो जर्मन बच्चे होते हैं वो लो टोन में रोते हैं। इवन एक कोरियन बच्चों पे रिसर्च हुआ था जहाँ पे जो बच्चे बर्थ के विद इन 1 मंथ अडॉप्शन के लिए दूसरे कंट्रीज़ में भेजे गए कि जहाँ पे कोरियन लैंग्वेज से उनका बहुत ज़्यादा एक्सपोजर नहीं था, वही बच्चे भी जब दूसरे बच्चों के साथ कोरियन लैंग्वेज सीखने बैठे at around age of 4 और 5, तो दूसरों बच्चे की कंपेयर में ये बच्चे बहुत स्पीड में वो लैंग्वेज सीख पाए। जर्मन यूनिवर्सिटी में ही और एक शिकागो यूनिवर्सिटी में भी रिसर्च हुआ है जहाँ पे उन्होंने प्रूव किया है कि मदर अलग अलग लैंग्वेज बच्चे को womb में सिखा सकती हैं और बच्चे को लैंग्वेज में एक्सपर्ट बना सकती हैं। तो एज अ मदर आपको क्या करना है? सबसे पहले तो आपको जो भी लैंग्वेज बच्चे को सिखानी है इसके लिए खुद इंटरेस्ट डेवलप करना पड़ेगा, उसको सीखना पड़ेगा, उसको सुनना पड़ेगा, और वो भी पूरे अच्छे इमोशंस, पॉजिटिव इमोशंस के साथ। कोई नई लैंग्वेज को सीखते वक्त, सुनते वक्त अगर आप बोरिंग फील कर रहे हो, अनप्लेजेंट फील कर रहे हो, तो वो भी फिर बच्चे में वो इमोशंस भी आएंगे। तो मदर को बहुत लैंग्वेज जो बच्चे को सिखानी है उसके साथ फैमिलियर होना पड़ेगा, उसे सुनना है, हो सके तो उसे बोलने की कोशिश करनी है, उसके कन्वर्जेशंस, डायलॉग के साथ इन्वॉल्व होना है। इसके साथ में अगर हो सके रीडिंग पॉसिबल है तो वो लैंग्वेजेस को रीड करना है।
बहुत ज़रूरी है कि बच्चा जो भी लैंग्वेज सीखे वो बहुत ही क्लियर वे में सीखे। अगर mother during pregnancy Sanskrit chanting करती है तो हर किसी लैंग्वेज में उसके जो प्रोनाउंसिएशन है वो बहुत बच्चे के क्लियर होते हैं। तो मदर को संस्कृत चैंटिंग भी करना चाहिए और लैंग्वेज को बहुत शुद्ध तरीकों से बोलना चाहिए। और हाँ, कभी भी मिक्सअप नहीं करना चाहिए। यूजुअली मैंने देखा है कि हम जब भी कोई बातें करते हैं तो हमारे एक सेंटेंस में इंग्लिश, हिंदी, रीजनल लैंग्वेज सब हौच-पौच हो जाता है। ऐसा नहीं करना है। अगर आप हिंदी बोल रहे हो उस वक्त शुद्ध हिंदी बोलेंगे, आप इंग्लिश बोल रहे हो तब आप शुद्ध इंग्लिश बोलेंगे। आपका खुद का वोकेबुलरी कितना है या आप कितने लेवल तक लैंग्वेज बोल पाते हो वो ज़्यादा मैटर नहीं करेगा, पर आपका वो लैंग्वेज सीखने का जो प्रोसेस है वो बच्चे में वो लैंग्वेज का डेवलपमेंट करेगा। क्योंकि अभी यहाँ पे बच्चा शब्दों को नहीं टोन को सीखता है। शब्द तो बहुत सारे होते हैं तो उसको लाइफ टाइम हर लैंग्वेज के शब्दों का अपना जो व्याप है वो बढ़ाते जाना है, पर टोन अगर उसने पकड़ लिया तो वो सारी लैंग्वेज को सीख सकता है। We know, जब भी हम कोई अलग लैंग्वेज को सुनते हैं तो तब भी अगर हमें वो नहीं भी आती है समझ में तो भी जो बोलने वाला है उसके टोन से हमें ये समझ में आता है कि हमें क्या कहा जा रहा है। जैसे कि हमें डांटा जा रहा है या हमें कोई अप्रिशिएशन किया जा रहा है, तो सेम वे बच्चा भी इस तरीके से लैंग्वेज को सीखने लगता है। तो फिर आप वेट क्यों कर रहे हो? अपने बच्चे को अभी ही लैंग्वेज मास्टर बनाइए। और हाँ, ऐसी ही बहुत सारी जानकारी प्रीनेटल डेवलपमेंट और scientificgarbhsanskar के बारे में जानने के लिए मेरी ये चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफाई कीजिए। जो भी एक्सपेक्टेंट एंड प्लानिंग कपल हैं उनके साथ ये सारा नॉलेज शेयर कीजिए। मेरा ऑनलाइन कोर्स है, आप अगर डिटेल में स्टेप बाय स्टेप पूरा जर्नी कंप्लीट करके एक आइडियल संतान के माता पिता बनना चाहते हो तो ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी पूरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स मैंने ड्रॉप बॉक्स में दी है। और मेरी जो scientificgarbhsanskar बुक है उसमें भी मैंने सारा knowledge step by step parents को सिखाया है, तो आप इसे भी यूज़ कर सकते हो। पर आपको प्लानिंग या pregnancy में अपना पूरा एफर्ट्स डाल के बच्चे का जो 80% डेवलपमेंट है उसे बेहतर बना के एक आइडियल संतान के माता पिता बनना ही है। और इसीलिए ये जर्नी में मैं भी आप लोगों के साथ हूँ। So be proud parent.